सदा स्वस्थ रहने के बेस्ट पचपन टिप्स। नंबर एक, दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर दर्द में राहत मिलती है। नंबर दो, रोज़ाना रात को सोते समय पेशाब करके सोने से गुर्दे कभी खराब नहीं होते हैं। नंबर तीन, रात को नाभि में तिल डालने से दिमाग तेज काम करने लगता है और स्वास्थ्य भी ठीक रहता है। नंबर चार, जो रोज़ाना दही का सेवन करते हैं उन्हें पेशाब में इन्फेक्शन नहीं होता है। नंबर पाँच, कटे हुए प्याज को दूसरे दिन ना खाएं, इससे पेट की बीमारियां हो सकती हैं। नंबर छः, रोज़ाना सुबह खाली पेट उल्टा लटकने से लंबाई बढ़ना शुरू हो जाती है। नंबर सात, मूली का रस पीने से पित्त का पथरी बनना बंद हो जाती है। नंबर आठ, रोज़ाना थोड़ा अदरक का टुकड़ा चबा लेने से जल्दी बीमारियां नहीं आती हैं। नंबर नौ, सुबह उठते ही कंघी करने से आपके बाल मजबूत होते हैं। नंबर दस, अगर आपके होंठ काले पड़ जाएं तो रात को सोने से पहले दही का मलाई अपने होठों पर लगाएं, इससे आपके होंठ लाल और गुलाबी हो जाएंगे। नंबर ग्यारह, गुड़ की सेवन से शुगर की दिक्कत नहीं होती है। नंबर बारह, रोज़ाना बेर की सेवन करने से पेट की बहुत सी बीमारियां दूर हो जाती हैं। नंबर तेरह, रोज़ाना सुबह एक ताज़ा टमाटर खाने से बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं। नंबर चौदह, सुबह नाश्ते में इलायची खाने से सांस नहीं फूलती है। नंबर पंद्रह, सोने से पहले थोड़ा गुनगुना पानी पीने से गुर्दे साफ रहते हैं। नंबर सोलह, अमरूद के सेवन से सुस्ती और डिप्रेशन कम होती है। नंबर सत्रह, ज़्यादा ठंडा पानी पीने से चेहरे पर झुर्रियाँ आती हैं। नंबर अठारह, धनिए के रस को गंजे सिर में लगाने से सिर के बाल आना शुरू हो जाते हैं। नंबर उन्नीस, गर्म रोटी के साथ दही का सेवन बिल्कुल ना करें। नंबर बीस, रोज़ाना प्याज खाने से शरीर में ताज़ा खून बनता है। नंबर इक्कीस, अगर आपके हाथ हर समय ठंडे रहते हो तो आप में खून की कमी हो सकती है।
नंबर बाईस, फल खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे तेजाब बनता है और सीने में जलन भी हो सकती है। नंबर तेईस, अगर चेहरे पर बुढ़ापा जल्दी नज़र आने लगे तो दूध में छुहारे उबाल कर पिएं। नंबर चौबीस, ज़्यादा ठंडा पानी पीने से दांतों को नुकसान पहुंचता है, इससे दांत जल्दी खराब हो जाते हैं। नंबर पच्चीस, रोज़ाना दूध पीना शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। दूध अमृत के समान होता है। नंबर छब्बीस, बालों को लंबे और घने करने के लिए सरसों के तेल में थोड़ा सा दूध मिलाकर लगाने से बालों को फ़ायदा मिलता है। नंबर सत्ताईस, अगर आपके सिर में दर्द रहता हो तो आप चावल से परहेज करें। नंबर अट्ठाईस, चावल खाने से तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे पेट को नुकसान पहुंचता है और बदहजमी हो जाती है। नंबर उनतीस, कान में मैल जमा होने पर खुजली होने लगती है, जिसे दूर करने के लिए रात में सोते समय दो से तीन बूंद सरसों का तेल डालें। ऐसा करने से सुबह तक कान में जमा हुआ मैल बाहर आ जाएगा। नंबर तीस, गर्म कपड़े या गर्म कंबल को ज़्यादा समय तक अलमारी में रखने से कपड़ों में बदबू आने लगती है। इसके लिए कपड़ों के साथ खाली बोतल परफ्यूम की रख दें। इससे जब भी आप कपड़ों के निकालेंगे तो अच्छी खुशबू आएगी। नंबर इकतीस, गर्म पानी में थोड़ी सी इलायची का सेवन करने से शरीर की थकावट दूर होती है। नंबर बत्तीस, अगर आपके शरीर में कमजोरी महसूस होने लगे तो दूध में छुहारे डालकर पीने से ताकत मिलती है। नंबर तैंतीस, रोज़ाना रात को किशमिश के सेवन करने से शरीर को ताकत मिलती है। नंबर चौंतीस, पुदीने के पत्तियों को चेहरे पर लगाने से स्किन नरम और मुलायम हो जाती है। नंबर पैंतीस, अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो आप रात को सोते समय गर्म दूध में दो से तीन बतासे डालकर पिएं, इससे आपको खांसी में आराम आ जाएगा। नंबर छत्तीस, गेहूं के डलिए में देसी खांड, बादाम की गिरी और देसी घी मिलाकर दलिया खाने से मस्तिष्क दिमाग की कमजोरी दूर होती है। शरीर के लिए दलिया बहुत ही फायदेमंद होता है। नंबर सैंतीस, हर बात को ज़्यादा सोचने वाले लोग अक्सर डिप्रेशन का शिकार होते हैं, क्योंकि उनका दिमाग भी वही सोचने लगता है जो असलियत में होता ही नहीं। नंबर अड़तीस, रात की बची हुई रोटी में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। बासी रोटी को सुबह दूध के साथ खाने से अपच, गैस, एसिडिटी और पेट की कई बीमारियों से राहत मिलती है। नंबर उनतालीस, अगर आपकी आँखों से पानी निकलता है तो इसका मतलब है कि आपकी नज़र कमज़ोर होने लगी है। नंबर चालीस, रोज़ाना 10 से 15 मिनट पैदल चलने से डिप्रेशन दूर होता है और शरीर भी स्वस्थ रहता है। नंबर इकतालीस, बादाम का तेल नाभि में डालने से पेट धीरे धीरे कम होने लगता है। नंबर बयालीस, प्याज की खुशबू सूंघने से दिल मजबूत होता है। नंबर तैंतालीस, ज़्यादा सोचने वाले और टेंशन लेने वाले इंसान के चेहरे पर झुर्रियाँ आने लगती हैं। नंबर चौवालीस, सफ़ेद प्याज का रस बालों में लगाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। नंबर पैंतालीस, काजू के सेवन से नज़र तेज होती है। नंबर छियालीस, खाना खाने के बाद शरीर में खून का बहाव कम होता है, जिसकी वजह से नींद आने लगती है। नंबर सैंतालीस, पेट के बल सोने से इंसान जल्दी बूढ़ा होने लगता है। नंबर अड़तालीस, अगर आपकी नाक बंद हो जाए तो गुड़ की धुनी लें। नंबर उनचास, ज़्यादा गर्म पानी से चेहरे को ना धोएं, इससे त्वचा जल्दी बूढ़ी नज़र आने लगते हैं। नंबर पचास, तेज चलने वाले इंसान का शरीर कभी ढीला नहीं पड़ता। नंबर इक्यावन, सिर की देसी घी से मालिश करें, इससे आपका दिमाग ताकतवर बनेगा और सिर दर्द भी दूर हो जाएगी। नंबर बावन, जो लोग खाना खाकर नहाते हैं उनकी त्वचा का रंग सांवला होने लगता है। नंबर तिरपन, लकड़ी का कंघा इस्तेमाल करें, इससे बाल कम टूटते हैं और मजबूत रहते हैं। दोस्तों, आपको यदि हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।